नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, अगर आप Bank of Baroda का mobile banking यूज़ करते हो तो बहुत सारे लोगों को बहुत सारी दिक्कत आती है। जैसे हम देखें तो कोई लोग अपना लॉगिन पासवर्ड भूल जाते हैं, कोई लोग अपना MP भूल जाते हैं, ऐसी बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कोई लोग अपना सिम चेंज करते हैं, कोई अपना डिवाइस चेंज करते हैं, नया मोबाइल खरीदते हैं तो फिर उसमें लॉगिन होने में प्रॉब्लम होती है, एरर आती है, कुछ बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है, कोई ने गलत पासवर्ड डाल दिया तो इसकी वजह से लॉक हो गया है। ऐसी बहुत सारी छोटे छोटी प्रॉब्लम हो, होती है जिसकी वजह से mobile banking नहीं चल रहा है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम पूरा का पूरा सॉल्यूशन देने वाले हैं। अगर आप अपना लॉगिन आईडी भूल गए तो वो भी हम रीसेट करेंगे, MP भूल गए हैं तो वो भी हम रीसेट करके देखेंगे। अगर दोनों आपको याद है फिर भी आपका नहीं चल रहा है, कोई इश्यू आ रहा है, तो वो भी हम देखेंगे कि कैसे mobile banking deregister करके रजिस्टर करेंगे तो सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
दोस्तों आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे only for Bank of Baroda related useful video आपको मिलते रहे।
सबसे पहले तो एप्लीकेशन पासवर्ड अगर आप भूल गए हैं तो फॉरगेट एप्लीकेशन पासवर्ड में आपको चले जाना है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे नीचे MP मतलब जो दूसरा वाला जो पासवर्ड है ट्रांजैक्शन पासवर्ड MP डाल देना है आपको। MP जैसे ही डालोगे तो ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट एप्लीकेशन पासवर्ड, मतलब आपको जो पासवर्ड बनाना है वो यहाँ पे आप क्रिएट कर दीजिए। यहाँ पे फिर से नीचे वही पासवर्ड एंटर करना है। Your application password successfully update. यहाँ पे आपका एप्लीकेशन पासवर्ड बन गया है। अगर आपको दूसरा वाला पासवर्ड बनाना है MP या फिर कोई और दिक्कत आ रही है, उसके लिए आपको नज़दीक के एटीएम में जाना पड़ेगा। तो चलो तो चलते हैं Bank of Baroda के एटीएम में।
सबसे पहले तो आप नियरेस्ट एटीएम मशीन में चले जाइए, वहाँ जाके अपना कार्ड एंटर करके लैंग्वेज सिलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपका एटीएम का पिन एंटर कर दीजिए। उसके बाद ये लेफ्ट हैंड साइड पे थर्ड ऑप्शन है m connect plus, उसके ऊपर आप क्लिक करिए, तुरंत तीन ऑप्शन आ जाएंगे। अगर आप MP खाली भूल गए हो तो ये तीसरा वाला ऑप्शन है, उसके ऊपर प्रेस करके मोबाइल नंबर डालना है तो MP आ जाएगा। अगर कुछ दूसरा एरर आ रहा है तो इसके लिए हमको पहले deregister करना पड़ेगा। यहाँ पे deregister पे क्लिक करिए। जैसे ही deregister पे क्लिक करते हो मोबाइल नंबर डिमांड करेगा, मोबाइल नंबर डाल के आप करेक्ट वाला ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। फिर से री एंटर your mobile number, मतलब फिर से आपका मोबाइल नंबर एंटर करके करेक्ट ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और फिर एक नया पेज ओपन हो जाएगा, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, आपका जो भी अकाउंट है, मैं यहाँ पे सेविंग अकाउंट सिलेक्ट कर रहा हूँ। फिर आप देख सकते हो deregister सक्सेसफुल और मेरे मोबाइल पे मैसेज भी आ गया, आप देख सकते हो। फिर से आपका कार्ड निकाल के फिर एंटर कर दीजिए, लैंग्वेज सिलेक्ट करके आपका जो पिन है वो एंटर करके फिर से आप mobile banking है वो ऑप्शन में चले जाइए और अभी आप रजिस्टर जो फर्स्ट ऑप्शन है उसके ऊपर प्रेस कीजिए। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर डिमांड करता है, मोबाइल नंबर डाल दीजिए। फिर आप करेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। फिर प्लीज़ री एंटर मोबाइल नंबर, मतलब फिर से 10 डिजिट का जो नंबर है वो डाल दीजिए। फिर करेक्ट पे प्रेस कर दीजिए। फिर आप सेविंग अकाउंट है आपका तो सेविंग अकाउंट पे आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद रजिस्टर सक्सेसफुली, देखो रजिस्टर हो गया है और एम पिन मेरे मोबाइल में भी आ गया, आप देख सकते हो। उसके बाद आपको जो ऑलरेडी एप्लीकेशन था उसको अनइंस्टॉल कर देना है, फिर नया इंस्टॉल करना है। चलो देखते हैं हम।
इंस्टॉल करके फिर इसको सिंपल एक ओपन कर दीजिए। ओपन करके यहाँ पे आपको कुछ परमिशन रिक्वायरमेंट होगी, या परमिशन आप सब अलाउ कर दीजिए अपने फ़ोन में। जितने भी परमिशन डिमांड करता है आप सब परमिशन अलाउ कर दीजिए। फिर यहाँ लॉगिन बटन पे आप प्रेस कर दीजिए। फिर वेरीफाई फ़ोन नंबर में आप कंफर्म कर दीजिए। फिर एक सिंपल एक आपके सिम से मैसेज भेजना है। अगर आपका दो सिम है तो यहाँ पे अपना सिम चेंज कर लीजिए। यहाँ पे मेरा एक ही सिम है, मैं मैसेज भेज देता हूँ। मैसेज भेजने के बाद आप सिंपल बैक हो जाइए। जैसे आप बैक हो गए तो आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे शो होगा, कंफर्म कर दीजिए। जैसे ही कंफर्म करेगी एक ओटीपी आएगा, ऑटोमेटिक फेच हो जाएगा। फिर यहाँ पे आ रहा है क्रिएट एप्लीकेशन पासवर्ड, मतलब आपको टोटल दो पासवर्ड बनाने हैं, एक एप्लीकेशन पासवर्ड और दूसरा एम पिन। अभी हम एप्लीकेशन पासवर्ड बना रहे हैं। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एप्लीकेशन पासवर्ड। एप्लीकेशन पासवर्ड डाल दिया, कंफर्म एप्लीकेशन पासवर्ड, फिर से वही पासवर्ड डालना है। ये हमारा एप्लीकेशन पासवर्ड बन गया। यहाँ पे आप देख सकते हो टर्म्स एंड कंडीशन है, इसमें आप एग्री कर दीजिए। अभी enter your existing M PIN और रिसीविंग थ्रू एस एम एस, मतलब जो हमने रजिस्टर किया था उस टाइम एम पिन आया था, वो एम पिन हमको यहाँ पे डाल देना है। आप देख सकते हो यहाँ पे एम पिन आया हुआ है, ये एम पिन है वो आपको डाल देना है। अभी क्रिएट न्यू एम पिन, आपको नया एक एम पिन बनाना है। ये एम पिन आपको अगर पैसा ट्रांसफ़र करना है, चेकबुक मंगवानी है, ऐसी कोई भी सर्विस है उसके लिए एम पिन डिमांड करेगा। ये एम पिन आपको याद रखना है। यहाँ पे मैं एम पिन डाल देता हूँ। नीचे फिर से एम पिन डालना है, जो ये क्रिएट न्यू एम पिन जो हमने बनाया है वो सेम ये नीचे डाल देना है। एम पिन डालने के बाद आप देख सकते हो ऑटोमेटिक प्रोसेस हो जाएगा। Your M PIN update successfully, ये हमारा हो गया है एम पिन अपडेट। अभी आप इस पे लॉगिन कर सकते हो, अपना लॉगिन पासवर्ड जो आपने बनाया था वो डाल के। देखो दोस्तों ये स्टार्ट हो गया mobile banking, जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है।